Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार मित्रों, तो कैसे हैं आप सभी। देखिए, शिक्षा मनोविज्ञान का टेस्ट नंबर 32 लेकर आया हूँ। पूरे के पूरे 30 क्वेश्चन हैं, मज़ा आएगा साथियों, क्योंकि क्वेश्चन ही बहुत ही अच्छे बनाए गए हैं, बहुत ही अच्छा लेवल रखा गया है जो एग्ज़ाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं साथियों। बिल्कुल अप्लाइड और न्यू पैटर्न पर आधारित आपको बहुत ही शानदार 30 प्रश्न देखने को मिलेंगे। मित्रों, पहला क्वेश्चन देखेंगे, देखते हैं प्रश्न नंबर 1 को। निम्न में से कौन सा कथन शिक्षा मनोविज्ञान के अर्थ को सबसे अधिक सही ढंग से प्रकट करता है? पहला विकल्प देखिएगा, यह व्यक्ति के मन के अध्ययन का विज्ञान है, यह व्यक्ति के अनुभवों का विज्ञान है, इसका संबंध केवल व्यक्ति की सामाजिक प्रक्रियाओं से है और यह शिक्षा को मनोवैज्ञानिक आधार प्रदान करता है। तो मित्रों, शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ सबसे बेस्ट इनमें से कौन सा रहेगा साथियों? अगर हम बात करें तो सबसे बेस्ट अर्थ रहता है कि यह शिक्षा को मनोवैज्ञानिक आधार प्रदान करता है। शिक्षा मनोविज्ञान का ये सबसे उपयुक्त अर्थ है। अर्थात इस प्रश्न में आपका चौथा विकल्प सही है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर 2 को। लेकिन मैं बता दूं साथियों आपको, शिक्षण विधियों का टेस्ट नंबर 36 अपलोड किया जा चुका है, जो तत्सम तद्भव शब्द हिंदी में होते हैं साथियों, जो कि आपके सिलेबस में अभी भी है, तो उनके ऊपर एक शॉर्ट वीडियो बनाया गया है, आप उन दोनों वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा साथियों। तो चलिए दूसरा क्वेश्चन, प्रश्न नंबर 2, इनमें से कौन सी विशेषता किशोरावस्था अवधि की नहीं है? तीव्र शारीरिक विकास एवं परिवर्तन, भावात्मक प्रवृत्तियों का उच्च होना, विपरीत लिंग के प्रति अधिक आकर्षण और स्थिर एवं स्पष्ट आत्म प्रत्यय। तो मित्रों, किशोर अवस्था अवधि की कौन सी विशेषता नहीं होती है? विकल्प कौन सा राइट रहेगा प्रश्न नंबर 2 में? देखिएगा, किशोर अवस्था में तीव्र शारीरिक विकास और परिवर्तन होते हैं, बिल्कुल सही बात है। भावात्मक प्रवृत्तियां उच्च हो जाती है, विपरीत लिंग के प्रति अधिक आकर्षण बढ़ जाता है, लेकिन स्थिर और स्पष्ट आत्म प्रत्यय ऐसा इसमें नहीं होता है, क्योंकि स्थिरता नहीं पाई जाती है साथियों इस अवस्था में, अस्थिर आत्म प्रत्यय होते हैं। अतः आपका चौथा विकल्प सही रहेगा प्रश्न नंबर 2 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे साथियों, प्रश्न नंबर 3। लेकिन मैं आपको बता दूं, कल सुबह 8 बजे मेगा टेस्ट आ रहा है, पूरे 150 प्रश्नों का टेस्ट तैयार किया जा रहा है, लगभग 90% आपका टेस्ट तैयार हो चुका है। तो साथियों इसलिए आज डालने की सोच रहा था, लेकिन कल डालूंगा उस वीडियो को। तो पूरे के पूरे 150 क्वेश्चन है, तैयारी कर लीजिए अच्छे से, और कल वाले क्वेश्चन बिल्कुल नए क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे साथियों, इसलिए थोड़ा अच्छे से पढ़िएगा अपने मैटर को, क्योंकि नए क्वेश्चन जब आएंगे तो फिर आप सोचोगे कि सर ने टेस्ट कहाँ से बना दिया। कोशिश करना कि 120 क्वेश्चन आप उसमें कर दो या 110 क्वेश्चन, 100 प्लस सभी के राइट होना चाहिए साथियों, तभी तैयारी अच्छी मानी जाएगी। तो चलिए प्रश्न नंबर 3, निम्न में से कौन सी विशेषता सामाजिक रूप से वंचित विद्यार्थियों की नहीं है? कि जो विद्यार्थी सामाजिक रूप से वंचित रहते हैं उनकी विशेषता जो नहीं है, उसका चयन कीजिए। पहला विकल्प देखिएगा, बालकों की देखभाल के अनुभव उन्हें स्कूल के लिए प्रभावशाली ढंग से तैयार नहीं करते, उन्हें नियमित स्वास्थ्य संबंधी देखभाल नहीं मिलती है, व्यापक एवं विविध अनुभवों को प्राप्त करने का मौका नहीं मिलता है और विद्यालय में अच्छा करने के लिए अभिप्रेरित नहीं किया जाता। तो मित्रों, जो सामाजिक रूप से वंचित छात्र होते हैं, बिल्कुल उनको विद्यालय में अच्छा करने के लिए अभिप्रेरित नहीं करते हैं, क्योंकि वो क्या है, सामाजिक रूप से वंचित है। उनको जो व्यापक और विविध मतलब अलग अलग अनुभव है उनको प्राप्त करने का मौका नहीं मिलता, क्योंकि सामाजिक रूप से क्या है, वो वंचित, लेकिन उन्हें स्वास्थ्य संबंधी देखभाल नहीं मिलती। तो जैसे मान लीजिए किसी बच्चे को या फिर किसी परिवार को समाज से निष्कासित कर दिया गया, तो क्या वो अपना इलाज भी नहीं करवा पाएंगे? बिल्कुल करवा पाएंगे साथियों इलाज तो। इसलिए दूसरा विकल्प सही है आपका, क्योंकि ये सामाजिक रूप से वंचित छात्रों की विशेषता नहीं होती है। आपका दूसरा विकल्प सही है प्रश्न नंबर तीन में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर चार पर। बेसिक शिक्षा हेतु महात्मा गांधी ने किस पाठ्यक्रम पर बल दिया? नृत्य कला केंद्रित, हस्तकला केंद्रित, पुस्तक कला केंद्रित और संगीत कला केंद्रित। तो मित्रों, गांधी जी ने किसके ऊपर बल दिया था? कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, कई बार मैं खुद आपको इस चीज़ को बता चुका हूँ। हस्तकला केंद्रित पाठ्यक्रम पर इन्होंने बल दिया है, जिसमें बालक हाथ की कलाओं का अधिक से अधिक प्रयोग करे, कुछ नई नई चीज़ें बनाना सीखे, ताकि उसका जीवन यापन आसानी से हो हो सके साथियों। तो दूसरा विकल्प आपका सही है प्रश्न नंबर चार में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर पाँच पर। मित्रों याद रखिएगा, कल सुबह आठ बजे आ रहा है वो टेस्ट, मेगा टेस्ट, अति महत्वपूर्ण टेस्ट मान सकते हो आप उसको। तो चलिए प्रश्न नंबर पाँच, एक प्रक्रिया है जिसमें बालक संस्कृति के तौर तरीके सीखता है। संस्कृति थोड़ी यहाँ पर री की मात्रा यहाँ ऐसे लगना चाहिए था। उसको अभिप्रेरणा कहते हैं, उसको समायोजन कहते हैं, उसको समाजीकरण कहते हैं, या उसको सभी कहा, इनमें से सभी के नाम से जाना जाता है। तो मित्रों प्रश्न नंबर पाँच क्या कह रहा है कि वह प्रक्रिया जिसमें बालक संस्कृति जो है उसके तौर तरीके सीख रहा है, जो हमारे समाज में जो आ, हम जहाँ रहते हैं वहाँ की जो संस्कृति है उसके तौर तरीके सीखना, तो फिर इसको समाजीकरण के नाम से जाना जाता है। क्योंकि आप तौर तरीके सीख रहे हो, मतलब जो रहन सहन, खान पान, वहाँ की संस्कृति है, लोकगीत वगैरह जो चीज़ें वहाँ चलती है, वहाँ का जो पहनावा है, तो ये समाजीकरण के ही तो हिस्सा है। इसलिए आपका तीसरा विकल्प सही है प्रश्न नंबर पाँच में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर छः पर। मित्रों प्रश्न नंबर छः है, निम्न में से कौन सा कथन रुचि के बारे में सत्य नहीं है? पहला है रुचियां जन्मजात व अर्जित दोनों होती है।
दूसरा है रुचियां समय के अनुसार बदलती रहती है। तीसरा है रुचियां योग्यताओं एवं अभिक्षमताओं से संबंधित नहीं होती है। और चौथा है रुचियां व्यवहार में आकर्षण एवं विकर्षण के प्रतिबिंब नहीं है। मित्रों एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ढूंढ के लाया हूँ, अच्छी तरह से, अच्छी जगह से, अच्छे लेवल के, अच्छे पैटर्न के क्वेश्चन हैं। अच्छी तरह से आप प्रश्न को देखिएगा और फिर आंसर दीजिएगा साथियों। ज़्यादा दिन आपके पास है नहीं, तो बिल्कुल आप इसमें इतनी अच्छी तैयारी कर सकते हो साथियों, इतनी अच्छी कि आपका सिलेक्शन आराम से हो सकता है। बस लगातार अच्छे से नियमित ढंग से आपको पढ़ाई करनी है, टेस्टों को हल करना है। ज़्यादा से ज़्यादा टेस्टों को हल कीजिए, यही वो समय है जिसमें आपको अधिक से अधिक टेस्टों को हल करना पड़ता है। तो मित्रों अगर हम बात करें तो कुछ रुचियां जन्मजात भी होती है और कुछ अर्जित भी होती है, तो ये तो सत्य है। क्या पूछा है? सत्य नहीं है। दूसरा है रुचियां समय के अनुसार बदलती रहती है, ये भी बिल्कुल सही है, क्योंकि हमारी ए, कुछ समय पहले अलग रुचि थी, अब अलग रुचि है, समय के अनुसार ये परिवर्तित होती रहती है। रुचियां योग्यता और अभिक्षमताओं से संबंधित नहीं होती है। जी हाँ बिल्कुल, जो हमारी योग्यताएं हैं और जो हमारी अभिक्षमताएं हैं ये अलग चीज़ है, रुचियां अलग चीज़ है, इनका आपस में कोई संबंध नहीं होता है। लेकिन रुचियां व्यवहार में आकर्षण और विकर्षण के प्रतिबिंब नहीं है, ये कथन क्या है? गलत है साथियों। क्यों है गलत? क्योंकि मित्रों हमारी जो रुचि है उसके प्रभाव से हमारा जो व्यवहार है, जैसे मान लीजिए कि हमारी रुचि है पढ़ाई में, तो फिर हम जब पढ़ाई करेंगे तो फिर हमारा पढ़ाई के प्रति आकर्षण रहेगा। हमारी रुचि पढ़ाई में है ही नहीं और हमसे पढ़ाई करवाई जा रही है तो हम उससे दूर जाएंगे, विकर्षण, दूर जाएंगे साथियों। तो प्रतिबिंब नहीं है, ये कह रहा है नहीं है, जबकि ऐसा होता है, तो फिर ये कथन क्या है? सत्य नहीं है। चौथा विकल्प इसमें सही है। अगर आप तीसरे विकल्प पर जा रहे हो तो आप गलत हो, गलत हो, इस चीज़ को अच्छे से याद रखिए। यहाँ पर चौथा विकल्प सही माना जाएगा हर दृष्टिकोण से, नो डाउट साथियों, आपका हंड्रेड परसेंट प्रश्न नंबर छः में चौथा ही विकल्प सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सात पर। मित्रों प्रश्न नंबर सात है, निम्न में से कौन सा कारक अधिगम को सकारात्मक रूप से प्रभावित करता है? पहला है अनुत्तीर्ण हो जाने का भय, भय डर आ रहा है यहाँ पे, ठीक है, तो सकारात्मक रूप से जो प्रभावित करे उसका चयन कीजिए। सहपाठियों से प्रतियोगिता, अर्थपूर्ण संबंध और माता-पिता की ओर से दबाव। तो मैं दो ऑप्शनों को तो बिल्कुल बाहर निकाल दूंगा, एक तो डर वाला और दबाव वाला, क्योंकि ये तो नकारात्मक हो गया।
अब दूसरा या तीसरा विकल्प का चयन कीजिए साथियों। ऐसे क्वेश्चन ही आपके एग्जाम में आएंगे जहां पर आप दो विकल्पों पे तो आप बिल्कुल कंफर्म रहोगे कि ये तो नहीं है आपका आंसर, लेकिन दो में आप कंफ्यूज हो जाओगे कि यार ये लगाऊं या ये लगाऊं। तो उसी तरह से क्वेश्चन मैं आज लेकर आया हूं आपके लिए। मित्रों अगर हम बात करें कि जो अधिगम को सकारात्मक रूप से प्रभावित करे, हमारा मन कह रहा है कि यार दूसरा भी सही है तीसरा भी सही है, लेकिन दोनों विकल्पों को देखते हुए यहाँ पर भी प्रतियोगिता हो रही है साथियों सहपाठियों से, और यहाँ हो रहा है अर्थपूर्ण संबंध। तो दोनों की तुलना करने पर आपका तीसरा विकल्प ज़्यादा बेटर है। अर्थपूर्ण संबंध ये सकारात्मक रूप से अधिगम को प्रभावित करता है। अर्थपूर्ण संबंध का अर्थ क्या होता है साथियों कि जब भी आप किसी चीज़ को याद करते हो, किसी चीज़ को सीखते हो, अधिगम करते हो, तो उसका एक अर्थ भी आपको पता होता है उस चीज़ के प्रति। तो ये है अर्थपूर्ण संबंध साथियों। बिल्कुल तीसरा विकल्प सही है, बाकी दूसरा को सही माना जा सकता है, सही माना जा सकता है। अगर आप रीट लगाए तो इस क्वेश्चन को सही माना जा सकता है, दूसरे विकल्प को भी, लेकिन तीसरा तो 100% बिल्कुल ही सही है, इसलिए मैं जा रहा हूँ तीसरे पर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न नंबर 8 को। विद्यालय आधारित आकलन परीक्षा के लिए शिक्षण को बढ़ाता है क्योंकि उसमें निरंतर परीक्षण होता है। परिणामों की अपेक्षा तकनीकों पर केंद्रित है। क्या आकलित किया जाएगा इस पर शिक्षार्थियों को कम नियंत्रण प्रदान करना और रचनात्मक प्रतिपुष्टि उपलब्ध कराते हुए सीखने में संवर्धन करता है। तो मित्रों जो विद्यालय आधारित आकलन होता है, देखिएगा मैंने कहा था बिल्कुल अप्लाइड क्वेश्चन है, अच्छी तरह से सोच समझ कर जवाब दीजिएगा साथियों। एग्जाम में जब ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो आपका दिमाग यहाँ तो क्या, जैसे अपन समझ भी रहे हैं, प्रश्न को कर भी रहे हैं, तो आप इस वैसे ही एक दो क्वेश्चन तो ज़्यादा सही कर देते हो। एग्जाम में उसका जो प्रेशर रहेगा तो वहाँ बिल्कुल ऑटोमेटिक अपन से गलतियाँ होती है, उन्हीं गलतियों से बचने के लिए ऐसे वीडियो मैं आपके लिए लाता हूँ साथियों। तो देखिए विद्यालय आधारित आकलन जो है वो परिणामों की अपेक्षा तकनीकों पर केंद्रित है, ये इतना बेटर नहीं है। क्या आकलित किया जाना है शिक्षार्थियों को कम नियंत्रण प्रदान करना, ये तो गलत ही हो गया। पहला या चौथा, तो साथियों सही आंसर है चौथा विकल्प, रचनात्मक प्रतिपुष्टि उपलब्ध कराते हुए सीखने में संवर्धन करता है, सीखने में बढ़ोतरी करता है साथियों। चौथा विकल्प सही रहेगा प्रश्न नंबर 8 में, क्योंकि ये सबसे बेस्ट विकल्प है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर 9, सीखने के लिए आकलन विशिष्ट होता है और अपने आप में की गई आकलन गतिविधि है, अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है, अलग करने और रैंक देने के प्रयोजन के लिए किया जाता है और ग्रेड्स को पूरी तरह से महत्व देने पर बल देता है। तो तीसरा और चौथा विकल्प तो हम बाहर वापस निकाल देते हैं कि रैंक देने के प्रयोजन के लिए करते हैं या ग्रेड्स के पूरी, को पूरी तरह से महत्व देने पर बल देता है, ये तो बिल्कुल गलत है। पहला या दूसरा साथियों, कंफ्यूजन इसी स्थिति में होता है एग्जाम में भी, हम कौन सा करेंगे। तो सीखने के लिए आकलन मतलब अभी हमने सीखा नहीं है, अभी हम सीखेंगे उसके लिए आकलन किया जा रहा है। तो अभी हम सीखेंगे तो साथियों अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है। ये क्या करता है? ये अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है, क्योंकि हमने नहीं सीखा है उसके पहले ही आकलन अगर किया जा रहा है तो फिर हमको पता चल जाएगा कि हाँ यार ये चीज़ें हमें नहीं आती है और हम उस चीज़ के प्रति अभिप्रेरित तो हो जाएंगे। इसलिए ये अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है। बाकी प्रथम विकल्प को भी सही माना जा सकता है, क्योंकि गलत तो ये भी नहीं है कि अपने आप में विशिष्ट होता है और अपने आप में की गई आकलन गतिविधि है। तो साथियों आकलन गतिविधि तो है बिल्कुल ये, लेकिन उससे बेटर ऑप्शन कौन सा है? दूसरा। तो साथियों प्रश्न नंबर नौ में दूसरे विकल्प पर मैं जाऊंगा। चलिए देखेंगे प्रश्न नंबर दस को। तो मित्रों दसवां क्वेश्चन है, ब्रेल लिपि से किसको पढ़ाना चाहिए? बहरे बालकों को, अंधे बालकों को, गूंगे बालकों को और विकलांग बालकों को। तो मित्रों ब्रेल लिपि लुई लुइस ब्रेल ने इसका आविष्कार किया था अंधे बालकों के लिए या दृष्टिहीन बालकों के लिए। इस लिपि का आविष्कार ब्रेल लिपि के लुइस ब्रेल के द्वारा किया गया था। साथियों दूसरा विकल्प आपका सही है दसवें में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर ग्यारह, एक विकलांग छात्र अत्यधिक परिश्रम करके कक्षा में प्रथम आने का प्रयास करता है, इसे किस प्रतिरक्षण प्रणाली में रखेंगे? पुष्टिकरण, प्रक्षेपण, प्रतिगमन और क्षतिपूर्ति। तो छात्र विकलांग है मतलब उसमें कमी है शारीरिक रूप से, ज़्यादा परिश्रम करके वो प्र, प्रथम रैंक फर्स्ट रैंक लाना चाहता है, तो साथियों मतलब वो एक क्षेत्र की पूर्ति दूसरे क्षेत्र से कर रहा है, इसको हम कहेंगे क्षतिपूर्ति। मित्रों चौथा विकल्प सही रहेगा प्रश्न नंबर ग्यारह में। चलिए प्रश्न नंबर बारह, निम्न में से कौन सा सही नहीं है? ऊंचे या नीचे प्रत्येक व्यक्ति में सृजनशीलता के बीज होते हैं। सृजनशीलता और परिपक्वता के बीच दूरी का संबंध होता है। किसी समस्या को हल करने के लिए अवसर दिया जाना चाहिए और मौलिकता ही सृजनशीलता है। तो मित्रों जो सही नहीं है, अगर हम चौथे विकल्प की बात करें तो बिल्कुल मौलिकता ही सृजनशीलता है। किसी समस्या को हल करने के लिए भी अवसर दिया जाना चाहिए, ये भी बिल्कुल सही है। ऊंचे या नीचे प्रत्येक व्यक्ति में सृजनशीलता के बीज होते हैं, कहीं ना कहीं बीज जरूर होते हैं प्रत्येक व्यक्ति में सृजनशीलता के। बस यूं है कि कोई उनको बीज को अच्छी तरह से पृष्ठ पोषण करके उसको उचित वातावरण मिल जाए तो उस बीज को वो पौधा बना देता है, मतलब उसमें सृजनशीलता आ जाती है। तो ये भी सही है। लेकिन सृजनशीलता और परिपक्वता के बीच दूरी का संबंध होता है, दूरी का नहीं नज़दीकी का संबंध होता है। तो ये क्या है? गलत है। यही आपका राइट आंसर है साथियों प्रश्न नंबर बारह में दूसरा विकल्प। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर तेरह पर।
व्यक्ति के अचेतन मन का अध्ययन किया जाता है प्रक्षेपी विधियों द्वारा, अवलोकन विधियों द्वारा, साक्षात्कार द्वारा और आत्मकथा द्वारा। तो मित्रों जो अचेतन मन है, अचेतन मन जो संपूर्ण मन का नौ बटा दस होता है, इसका अगर अध्ययन करना है तो आप डायरेक्टली नहीं कर सकते, बल्कि आपको प्रक्षेपी विधियों का प्रयोग करना पड़ेगा। प्रक्षेपी विधियां ही अचेतन मन का अध्ययन करती है मित्रों, इसलिए आपका प्रथम विकल्प तेरहवें प्रश्न में सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर चौदह पर। सुधार स्कूल स्थापित किए जाते हैं बाल अपराधियों के लिए, मानसिक मंद बच्चों के लिए, प्रतिभाशाली बच्चों के लिए और सामान्य बच्चों के लिए। तो बाल सुधार गृह की स्थापना याद है न्यूयॉर्क सिटी अठारह सौ सत्तासी, बाल अपराधियों के लिए है साथियों। ये विकल्प नंबर एक सही रहेगा आपका प्रश्न नंबर चौदह में कि जिन बालकों की उम्र अट्ठारह वर्ष से कम होती है ऐसे बालकों के लिए बाल सुधार गृह स्थापित किए जाते हैं। तो चलिए देखेंगे प्रश्न नंबर पंद्रह को। पंद्रहवां प्रश्न, अंतर्मुखी बालक की प्रमुख विशेषता है। देखिए कार्ल जुंग के अनुसार अंतर्मुखी बहिर्मुखी दो प्रकार के बालक बताए गए थे और यामेन और उनके शिष्य थे जो सिम्पसन, उन्होंने जो उभयमुखी प्रकार का भी बताया था। तो यहाँ पूछा है अंतर्मुखी बालक की प्रमुख विशेषता है है तो जो विशेषता है उसका चयन कीजिएगा। वह कक्षा में सभी से मेलजोल रखता है, वह पाठ्य सहगामी क्रियाओं में निरंतर भाग लेता है, एकांत में रहकर कम बातचीत करने वाला होता है और उपयुक्त सभी। तो साथियों निरंतर भाग लेना पाठ्य सहगामी क्रिया में ऐसी कोई विशेषता अंतर्मुखी की न होकर यह बहिर्मुखी की है। कक्षा में सभी से मेलजोल भी नहीं रखता है, अकेला रहता है, एकांत में रहता है साथियों, इसलिए तीसरा विकल्प सही है आपका प्रश्न नंबर पंद्रह में। चलिए नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न नंबर सोलह को। निम्न में से कौन सा बुद्धि का सिद्धांत संज्ञानात्मक प्रक्रिया पर आधारित है? स्टर्नबर्ग का त्रितंत्र सिद्धांत, गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत, गिलफोर्ड का त्रिआयामी सिद्धांत, स्पीयरमैन का द्विकारक सिद्धांत। तो मित्रों अगर हम बात करें कि संज्ञानात्मक प्रक्रिया पर आधारित बुद्धि का कौन सा सिद्धांत है, तो साथियों देखिए स्टर्नबर्ग ने जो त्रितंत्र का सिद्धांत दिया है जिसमें बुद्धि के तीन प्रकार बताए हैं साथियों, मैंने इस सिद्धांत को पढ़ा भी रखा है आपको। तो ये तीनों जो प्रकार है, तीनों जो प्रकार है बुद्धि के, ये स्टर्नबर्ग ने अपने त्रितंत्र सिद्धांत में दिए हैं जो पूर्ण रूप से संज्ञानात्मक प्रक्रिया पर आधारित है। विकल्प नंबर एक सही है साथियों सोलहवें में। चले नेक्स्ट प्रश्न नंबर सत्रह। बुद्धि के विषय में आधुनिक अवधारणा है। आधुनिक बुद्धि मस्तिष्क में तर्क करने का गुण बुद्धि है, अनुभव से प्राप्त करने की योग्यता बुद्धि है, जीवन की समस्याओं को हल करने का गुण बुद्धि है और नवीन परिस्थितियों के प्रति समायोजन का गुण बुद्धि है। तो साथियों प्रश्न बड़ा अजीब है, क्यों है? क्योंकि चारों ही ऑप्शन राइट है, लेकिन प्रश्न को समझो कैसे, क्योंकि पूछ रहा है आधुनिक अवधारणा, वर्तमान में बुद्धि को क्या माना जाता है। तो साथियों चारों ही वैसे तो बुद्धि की परिभाषा है, लेकिन आधुनिक अवधारणा की बात करें तो जीवन की समस्याओं को हल करने का गुण ही बुद्धि कहलाती है। ये आधुनिक अवधारणा है बुद्धि की। तीसरा विकल्प बिल्कुल सही है, सौ परसेंट आधुनिक अवधारणा। जीवन की समस्याओं को जो व्यक्ति जितनी जल्दी सोल्व कर लेता है उसमें उतनी ही अधिक बुद्धि मानी जाती है। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर अठारह पे आते हैं साथियों। अठारहवां क्वेश्चन, अभिवृत्ति के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? पहला है, यह मनुष्य की एक प्रकार की भावना है। दूसरा है, यह जन्मजात नहीं होती बल्कि अर्जित की जाती है। तीसरा है, यह परिवर्तित हो सकती है। और चौथा है, इस पर बुरे पर्यावरण का प्रभाव नहीं पड़ता है। तो मित्रों, अगर हम बात करें अभिवृत्ति के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है, तो देखिएगा मनुष्य की एक प्रकार की भावना को ही अभिवृत्ति कहते हैं। जन्मजात नहीं होती, अभिवृत्ति अर्जित की जाती है, परिवर्तित भी हो सकती है, लेकिन बुरे पर्यावरण का प्रभाव नहीं पड़ता है। ये क्या है, सही नहीं है, क्योंकि पड़ता है प्रभाव। तो साथियों इसलिए आपका चौथा विकल्प सही रहेगा प्रश्न नंबर 18 में। चलिए देखेंगे प्रश्न नंबर 19 को। तो मित्रों प्रश्न नंबर 19, बच्चों में सृजनशीलता का मापन करने के लिए निम्न में से कौन सा एक परीक्षण नहीं है? पहला विकल्प है किसी अधूरी आकृति या चित्र पर एक कहानी लिखना, दूसरा है पहाड़ा लिखना, तीसरा है वस्तुओं को एक नए क्रम में व्यवस्थित करना और चौथा है किसी वृत्त की सीमाओं के अंतर्गत आकृति को पूरा करना। तो साथियों सृजनशीलता का परीक्षण आप कर रहे हो तो बिल्कुल चित्र या कहानी लिखोगे अधूरी आकृति पर तो वो भी सृजनशीलता का मापन करेगा। वस्तुओं को नए क्रम में व्यवस्थित करोगे तो नए क्रम में खुद के अनुसार व्यवस्थित करोगे तो उससे भी सृजनशीलता विकसित होती है। किसी वृत्त की सीमाओं के अंतर्गत आकृति को पूरा करोगे तो वो भी सृजनशीलता है, लेकिन पहाड़ा लिखना ये सृजनशीलता नहीं बल्कि ये अभिसारी चिंतन का उदाहरण है साथियों, बुद्धि का उदाहरण है। दो दूनी चार, दो तिया छः, दो चौक आठ, दो पंचे दस। तो साथियों ये तो नॉर्मल सी चीज़ है, इसमें सृजनात्मकता कहाँ आ रही है? रटना भी इसमें आ जाता है तो रटना कोई सृजनशीलता नहीं है, इसलिए दूसरा विकल्प उन्नीसवें क्वेश्चन में राइट है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर बीस, प्रतिभाशाली शिक्षार्थी को अधिगम निर्योग्य नहीं कह सकते। ऐसे सहयोग की आवश्यकता होती है जो सामान्यतः विद्यालयों द्वारा प्रदान नहीं किए जाते। अन्य विद्यार्थियों के लिए अच्छे मॉडल बन सकते हैं और इनमें से कोई नहीं। तो मित्रों सबसे बेस्ट विकल्प बीसवें क्वेश्चन में कौन सा रहेगा साथियों? बहुत ही मैं कह रहा हूं कि इस टेस्ट में आप 25 क्वेश्चन अगर कर देते हो इस टेस्ट में भी, ये टेस्ट यूं मान के चलिए एक अकॉर्डिंग टू एग्जाम है ये 25 क्वेश्चन करना हर किसी के बस की बात नहीं है, और बाकी अगर नहीं कर पाते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आप में बहुत ही अच्छा टैलेंट भरा हुआ है, बस यूं है कि उसको लगातार मेहनत करके बाहर निकालिए साथियों। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है दूसरा विकल्प, ऐसे सहयोग की आवश्यकता होती है जो सामान्यतः विद्यालयों द्वारा प्रदान नहीं किए जाते हैं। तो मित्रों देखिए दूसरा ही विकल्प सही है, क्योंकि जो प्रतिभाशाली बालक होते हैं उनको ऐसे सहयोग की ही आवश्यकता होती है जो नॉर्मली जो स्कूल होते हैं वहाँ पर उनको अवेलेबल नहीं करवाया जाता है साथियों। तो दूसरा विकल्प सही है बीसवें में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर ट्वेंटी वन, शिक्षा को संविधान के द्वारा किस वर्ष समवर्ती सूची में डाला गया? साथियों बिल्कुल प्रकृति के माहौल में बैठ कर के इस वीडियो को बना रहा हूँ, आसपास आपको पक्षियों की चहचहाट चहाट भी सुनाई दे रही होगी, आवाज़ आ रही होगी, तो बिल्कुल साथियों आप डिस्टर्ब तो नहीं हो इस चीज़ से, आप इसके लिए हमें कमेंट करके जा सकते हैं। देखिए बावन, छियासी, छिहत्तर या अड़सठ, तो बात करें समवर्ती सूची की, संविधान में समवर संशोधन किया गया था और समवर्ती सूची में डाला गया था शिक्षा को 1976 में। इसके पहले ये संघ सूची और राज्य सूची दो अलग-अलग जो सूचियाँ होती है साथियों उनका विषय था, लेकिन फिर समवर्ती सूची में इसको डाला गया तो फिर दोनों के विषय ये बन गया था। तीसरा विकल्प सही है इक्कीसवें में। चलिए बाईसवां क्वेश्चन साथियों, आधुनिक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका है सीखने हेतु एक अच्छे सुलभकर्ता की, बच्चों को गणित विज्ञान व भाषा सिखाने में, बच्चों को मूल्य आधारित शिक्षा देने में और बच्चों को सब कुछ पढ़ाने में। तो मित्रों आधुनिक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका बिल्कुल ये माना जाता है कि एक अच्छे सुलभकर्ता के रूप में शिक्षक होता है। सुलभकर्ता मतलब बच्चों को एक निर्देश देने वाला, कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो उसको समझाने वाला। प्रथम विकल्प सही है साथियों प्रश्न नंबर 22 में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर 23, एनसीएफ 2005 की संस्तुतियों के अनुसार कक्षा एक व दो के विद्यार्थियों के लिए मूल्यांकन का तरीका होना चाहिए। लिखित परीक्षण के आधार पर, मौखिक परीक्षण के आधार पर, लिखित व मौखिक परीक्षण के आधार पर और प्रेक्षण के आधार पर। कक्षा एक दो के बच्चे हैं, लिखित या मौखिक रूप से क्या बताएंगे, छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, मासूम होते हैं बच्चे, तो ये नहीं बल्कि प्रेक्षण, उनके व्यवहार को देखकर, उनके द्वारा की जाने वाली क्रियाओं को देखकर उनका मूल्यांकन करना चाहिए साथियों। तो चौथा विकल्प आपका सही है 23 में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर 24, आरटी 2009 के अंतर्गत किसी भी शिक्षक को निम्न में से किस कार्य के लिए नहीं लगाया जा सकता है? 10 वर्ष पश्चात होने वाली जनगणना में, आपदा राहत कार्यों में, चुनाव संबंधी कार्यों में और पल्स पोलियो कार्यक्रम में। मित्रों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में भी आ चुका है, रीट में भी। तो देखिएगा 10 वर्ष की जो पश्चात जनगणना होती है, जैसे 2021 में तो वापस शिक्षक ही करेंगे। आपदा राहत कार्य जैसे अभी कोरोना में लगाया गया था, चुनाव वैसे भी शिक्षक ही कराते हैं, लेकिन पल्स पोलियो कार्यक्रम ये कार्य शिक्षकों का नहीं होता है। चौथा विकल्प आपका सही है प्रश्न नंबर 24 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 25, मानसिक विकास को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है। परिवार का वातावरण, आध्यात्मिक वातावरण, परिवार की सामाजिक स्थिति और यहाँ पे माता पिता में सामंजस्य। तो मित्रों परिवार का वातावरण बिल्कुल मानसिक विकास को प्रभावित करेगा, माता पिता में सामंजस्य भी प्रभावित करेगा, क्योंकि माता पिता में सामंजस्य नहीं है तो दोनों में झगड़े होंगे, बिल्कुल इससे बच्चे का कहीं ना कहीं मानसिक विकास अवरुद्ध हो जाएगा, क्योंकि मानसिक विकास होने के समय माता पिता लड़ रहे हैं तो बच्चे का कैसे मानसिक विकास होगा साथियों। बल्कि आध्यात्मिक वातावरण जो है ये मानसिक विकास को प्रभावित नहीं करता है, क्योंकि साइकोलॉजी में आध्यात्मिक विकास को महत्वहीन माना गया है। दूसरा विकल्प सही है। प्रश्न नंबर 25 में सामाजिक स्थिति भी प्रभावित करती है साथियों मानसिक विकास को। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर 26, दिवा स्वप्न में विचरण करने की क्षमता किस अवस्था में अत्यंत प्रबल होती है? प्रौढ़ावस्था, किशोरावस्था, बाल्यावस्था, शैशवावस्था। दिवा स्वप्न, डे ड्रीमिंग, फैंटेसी जिसको हम बोलते हैं, सबसे ज़्यादा किशोर अवस्था में आई जाती पाई जाती है। जब हम जीवन को समझने लगते हैं थोड़ा थोड़ा तो हम कई बड़े बड़े सपने इसी अवस्था में देखते हैं साथियों। आपका दूसरा विकल्प सही है प्रश्न नंबर 26 में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर 27, अल्बर्ट बंडूरा के सामाजिक अधिगम सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा सही है? सामाजिक अधिगम का सिद्धांत जो बंडूरा के द्वारा दिया गया था उसके बारे में सही बताना है। खेल अनिवार्य है और उसे विद्यालय में प्राथमिकता दी जानी चाहिए। बच्चों के सीखने के लिए प्रतिरूपण एक मुख्य तरीका है। अनसुलझा संकट बच्चे को नुकसान विकास से स्वतंत्र है और संज्ञानात्मक विकास सामाजिक विकास से स्वतंत्र है। तो साथियों 27 में राइट आंसर। मित्रों देखिए अल्बर्ट बंडूरा ने जो अपना सिद्धांत दिया है, प्रेक्षण अधिगम की भी इसको कहा जाता है, प्रेक्षणात्मक अधिगम के ऊपर इन्होंने बल दिया था साथियों। बालक अवलोकन पर सीखता है, अवलोकन आधारित अधिगम बालक का होता है, किसी भी चीज को देखता है और उसको सीखता है। तो मित्रों इस आधार पर 27 में दूसरा विकल्प सही है। बच्चों के सीखने के लिए प्रतिरूपण एक मुख्य तरीका है। प्रतिरूपण का मतलब क्या होता है? प्रेक्षण करना। क्या होता है साथियों? प्रेक्षण करना, ऑब्जर्वेशन करना जिसको आप बोलते हो, वो होता है प्रतिरूपण। तो साथियों बिल्कुल दूसरा विकल्प सही रहेगा, क्योंकि इन्होंने ऑब्जर्वेशन आधारित अधिगम ही बताया है, इसलिए नो डाउट दूसरा विकल्प सही है 27 में। चलिए आगे बढ़ेंगे 28 पर। सामाजिक अधिगम प्रारंभ होता है अलगाव से, भीड़ से, संपर्क से और दृश्य श्रव्य सामग्री से। तो सामाजिक अधिगम तो संपर्क से होगा साथियों, किससे आरंभ होता है? संपर्क से आरंभ होता है। तीसरा विकल्प सही है। देखिए थोड़ा बड़ा वीडियो बन गया, लेकिन क्वेश्चन की क्वालिटी कैसी दी है और थोड़ा समझाया भी है, तो बिल्कुल टाइम इसमें लगा है साथियों। बाकी आप कमेंट करके बताइए कि 25 वास्तविकता में कौन-कौन कर पाया, ईमानदारी से बताना साथियों। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 29, अभिप्रेरणा का मांग सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? मेस्लो, एडलर, टीचनर और वॉटसन। तो मांग सिद्धांत दिया गया था साथियों मेस्लो के द्वारा। किसके द्वारा दिया गया अभिप्रेरणा का मांग सिद्धांत? मेस्लो के द्वारा दिया गया था साथियों। विकल्प नंबर एक सही है आपका ट्वेंटी नाइन में। अंतिम और तीसवा क्वेश्चन, लेकिन साथियों इतनी मेहनत करके वीडियो बनाता हूँ, इतने शानदार क्वेश्चन लेकर आता हूँ, तो आपका भी एक फर्ज बनता है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके जाए अगर डाउट हो तो। अगर आपको डाउट हो कि सर हमें इस प्रश्न पर डाउट हो तो आप कमेंट करके जाए, अपेक्षित संशोधन होगा तो कर दिया जाएगा। वैसे मैंने एक एक क्वेश्चन को दो दो बार चेक किया है साथियों। तो चलिए तीसवा क्वेश्चन, गामक विकास से हमारा तात्पर्य मांसपेशियों के विकास से तथा पैरों के उचित उपयोग से, मस्तिष्क और आत्मा, अधिगम और शिक्षा, प्रशिक्षण और अधिगम, शक्ति और गति। तो गामक विकास में शक्ति और गति आता है, नॉर्मल सा क्वेश्चन है ये तो। गामक विकास मतलब चलना फिरना, शक्ति और गति। तो साथियों आपका चौथा विकल्प सही है तीसवें क्वेश्चन में। कैसा लगा कमेंट करके जाइए साथियों। कल मेगा टेस्ट के लिए तैयार रहना। मिलते हैं अगले वीडियो में।